दोके की कमाई से सकले तो सवार सकते हो लेकिन नसले नहीं आप होसियार है अच्छी बात है पर हमें मुर्ख नौ समझे यह उससे भी अच्छी बात है रिष्टे कम बनाईये लेकिन उन्हें दिल से निभाईये क्योंकि अक्सर लोग बेहतर की तलास में बेहतरीन खो देते हैं खुशी उनको नहीं मिलती जो अपनी सर्थों पर जिन्दिगी जिया करते हैं असली खुशी तो उनको मिलती है जो दूसरों की खुशी के लिए अपनी सर्थों को बदल दिया करते हैं सही वक्त पर पिये गए कड़वे घूट अक्सर जिन्दिगी मीठी कर दिया करते हैं जो सब्र के साथ इंतजार करना जानते हैं उनके पास हर चीज किसी न किसी तरीके से पहुँच ही जाती है जिन्दिगी में सब कुछ करना लेकिन अगर खुश रहना है तो इस जमाने में किसी से भूल कर भी कोई उमीद मत रखना इतना मत बोलिए कि लोग चुप होने का इंतजार करें बलकि इतना बोलकर चुप हो जाईए कि लोग दोबाड़ा बोलने का इंतजार करें जिन्दिगी में बुड़ा वक्त सिर्फ इसलिए आता है कि अपनों में छिपे गैर और गैरों में छिपे अपने नजर आ सके आँखों में पानी रखो, मोटों पे चिंगारी रखो, जिंदार आना है तो तरकीवे बहुत सारी रखो जो होने वाला है वो होकर ही रहता है और जो नहीं होने वाला वो कभी नहीं होता ऐसा निश्चे जिनकी गुद्धी में होता है उन्हें चिंता कभी नहीं सताती कोशी से बहुत की समझदार बनने की लेकिन खुशियां हमेशा बेवकूफियां करने से ही मिलती है किसी को डर है कि इस्वर्द देख रहा है और किसी को भरोसा है कि इस्वर्द देख रहा है अपने उसूल कभी यू भी दोरने पड़े खता किसी और की थी और हाथ हमें जोरने पड़े एक तमन्ना थी कि जिन्दगी रंग विरंगी हो और दस्तूर देखिये जितने मिले गिर्गिट ही मिले गुलाम हूँ मैं अपने घर के संसकारों का वरना मैं भी घटिया लोगों को उनकी अवकात दिखाने का हुनर रखता हूँ मेरे किर्दार से वाकिप होने की कोशिस मत कर उसे समझने में दिल लगेगा और तुम दिमाग वाले हो सोचा भी नहीं था जिन्दगी में ऐसे भी फसाने होंगे रोना भी जरूरी होगा और आसू भी चुपाने परेंगे मनुष्य का असली चरित्र तब सामने आता है जब वह नसे में होता है फिर नसा चाहे धन का हो पद का हो रूप का हो या सराब का हो जहां सुनने वालों में सब्र आ जाता है वहां बोलने वाले की आवकात दो कोड़ी की रह जाती है मुसाफिर कल भी था, मुसाफिर आज भी हूँ कल अपनों की तलास में था, आज अपनी तलास में हूँ अच्छे कर्म करने के बावजूद भी लोग केवल आपकी बुडाया ही याद रखेंगे इसलिए लोग क्या कहते हैं इस पर ध्यान मत दो, अपना काड़े करते रहो जूट बोलना पहली बार आसान हो सकता है, पर बाद में सिर्फ परेसानी देता है और सच बोलना पहली बार कटिन होता है, पर बाद में सिर्फ आराम देता है बड़े बेबस होते हैं वो लोग जो जूटे नहीं होते लेकिन दूसरे को तकलीफ नो हो इसलिए सच नहीं कहते किसी को धोका दे कर ये मत सोचो कि वो कितना बेवकूप है ये सोचो कि उसे तुम पर कितना बरोसा था समय इनसान को सफल नहीं बनाता बलकि समय का सही इस्तेमाल इनसान को सफल बनाता है सफन भी क्या चीज है जिसने बनाया उसने बेच दिया जिसने खड़ीदा उसने इस्तेमाल ही नहीं किया और जिसने इस्तेमाल किया उसे मालूम ही नहीं डर मुझे भी लगा फासला देखकर पर मैं बढ़ता गया रास्ता देखकर खुद बखुद नज़िक आती गई मेरी मंजिल मेरा होसला देखकर साप बेरोजगार हो गए अब आदमी काटने लगे कुट्टे क्या कड़े तलवे अब आदमी चाटने लगे बेगुनाह कोई नहीं सब के राज होते हैं किसी के छप जाते हैं किसी के छिप जाते हैं ये अलग बात है दिखाई नहीं देता है खुद गुशी करने वाले का भी कोई ने कोई कातिल जरूर होता है कुछ ऐसे लगाओ और चाहते होती है कि हाथों में हाथ नहीं होते पर रूह से रूह बंदी होती है मूह में जबान सब रखते हैं मगर कमाल वो करते हैं जो उसे संभाल के रखते हैं एक उम्र के बाद उस उम्र की बाते उम्र भर याद आती है, पर वह उम्र फिर उम्र भर नहीं आती, मौत पे भी मुझे यकीन है, तुम पर भी एतवार है, देखना है पहले कौन आता है, हमें दोनों का इंतजार है, कभी पत्थर की ठोकर से भी आती नहीं खरोच, कभी एक जराषि बाद से इंसान बिखर जाता है चहरा देखकर इंसान पहचांगने की कला थी मुझ में तकलीप तो तब हुई जब इंसानों के पास चेहड़े बहुत थे थे सुन कर जमाने की बात तू अपनी अदा मत बदल यगी रख अपने खुदा पर यो बार बार खुदा मत बदल